हेलो दोस्तों तो कैसे हैं आप सभी आपका मेरी चैनल टैक मोबस स्वागत है तो आज की वीडियो वाट्सअप के एक अमेजिंग फीचर को ले करके है तो जैसा कि आप जानते हैं जब भी आप वाट्सअप यूज करते होंगे आप सभी तो आपको फोटो वीडियो ऑडियो या कुछ भी डेटा के रूप में आपको कुछ भी सेंड किया जाता है तो वह आटोमेटिकली आपके फोन में डाउनलोड हो जाता है या सेव हो जाता है अगर आप चाहते हैं कि यह कोई भी चीज आपके अकॉर्डिंग डाउनलोड हो आप जिस पे क्लिक करें से वही ची डाउन्लोड हो तो उसके लिए WhatsApp के अंदर कुछ फीचर्स दिए गए हैं जिसे आप साइटिंग में जा करके अपने according सेट कर सकते हैं तो उसके लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे WhatsApp पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो सबसे पहला आपको इस तरह के कर इंटरफेस दिखाई देगा उसके बाद आपको यह ट किगानगे कि अधिर आपको इस्ट्रेज перем डेटा का ऑपशन दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना एं इस पर आने के बाद आपको media auto download का option दिखाई दे रहा होगा इसमें आपको तीन option दिखाई दे रहे होंगे इसमें सबसे पहला option है when using mobile data जिस पर अभी हमार को click करना होगा अब इसमें चार point दे गए हैं अब इन चार point का मतलब मैं आपको explain कर देता हूँ इसमें photo, audio, video और document दिए गए हैं अगर आपको अपने according कुछ भी data download करना है तो आप इसमें से सारे के सारे tick हटा देंगे और ok पर click कर देंगे अगर आप चाहते हैं कि यह automatically download हो जाएं तो जो जो आप चाहते हैं कि download हो automatically आप सिर्फ उन पर click कर देंगे और ok का button दबा देंगे जैसे कि मैं चाहता हूँ कि कोई भी video अगर मेरे को send की जाए तो वो मैं अपने according download करूँ मैं check करूँ कि वो download करनी है या नहीं तो इसलिए मैंने उस पर से tick हटा दिया है अब मैं ok पर click कर दूँआ तो कुछ भी अगर video मेरे WhatsApp पर send की जाती है तो जब तलग मैं उस video पर click नहीं करूँगा तब तलग मैं download नहीं होगी तो यह था मेरा mobile data के according अगर मैं अपना WhatsApp यूज़ करते टाइम अपना data यूज़ कर रहा हूं फोन का data यूज़ कर रहा हूं तो यह सारे के सारे settings हो गई है लेकिन अगर आप Wi-Fi यूज़ कर रहे हो तो उसके लिए भी एक option नीचे दिया गया है यह same option जिसके अंदर same चारों चीज़ पूछी गई है फोटो ऑडियो वीडियो और डॉक्यमेंट अगर आप चाहते हैं कि आप Wi-Fi यूज़ करते टाइम किसी और का Wi-Fi यूज़ करते टाइम यह सारे डॉक्यमेंट आटोमेटिकली डाउनलोड हो जाए तो आप इस पर क्लिक कर देंगे और OK का बटन दवा देंगे अगर आप चाहते हैं कि आप फोन का डेटा यूज़ करते टाइम यह Wi-Fi का डेटा यूज़ करते टाइम सेम कंडिशन रहे तो जैसा लास्ट में मैंने आपको बताया था कि जो जो आपको सैटिंग्स चाहिए आप उसके क्लिक कर सकते हैं जैसे कि अब मेर को मैं डॉक्यमेंट से हटा दूँगा तो इसका मतलब है कि यह सारी के सारी चीज़ अगर कुछ भी आती है मेरे फॉन में तो जब तलक मैं से क्लिक नहीं करूँगा यह डाउनलोड नहीं होगी तो इसके अब ओके दवाने के बाद यह सैटिंग मेरे फॉन में सेट हो चुकी है मेरे वाट्सप पर सैट हो चुकी है अगर अब कोई भी डेटा मेरे वाट्सप पर भीजा जाएगा तो यह मेरी परमिशन के बेना डाउनलोड नहीं होगा तो इस तरह से आप अपने फॉन में जाकर के सैटिंग कर सकते हैं और अपने वाट्सप को और ज्यादा यूसफूल बना सकते हैं अपने अकॉर्डिंग यह था वाट्सप का हीडिन फीचर तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना प्लीज अगर अ झाल